भारत में प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल एक भारतीय राजनीतिज्ञ और वकील हैं, जिन्होंने 2007 से 2012 तक भारत के बारहवें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया। वो भारत की राष्ट्रपति बनने वाली पहली महिला थी। इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? आरती साहा उन्नीस सौ उनसठ में इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय तैराक थी। 1960 में वो भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी। ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? 1976 में बंगाली उपन्यासकार आशा पूर्णा देवी यह पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला बनी और उन्हें 1965 के उपन्यास प्रोथोम प्रतिश्रुति द फर्स्ट प्रॉमिस के लिए सम्मानित किया गया, जो किसी त्रयी में पहला था। भारत रत्न पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? Indira Gandhi. वो भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी और उन्हें 1971 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। उन्हें उन्नीस सौ उनसठ में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। जो मिस यूनिवर्स बनने वाली पहली भारतीय महिला थी। सुष्मिता सेन ने भारत की पहली मिस यूनिवर्स बनकर इतिहास रच दिया। उनतीस साल बाद वो उस दिन को बहुत याद करती है। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? संतोष यादव, जन्म 10 अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ, एक भारतीय पर्वतारोही हैं। वो माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली दुनिया की पहली महिला है और कांगशुंग फेस से माउंट एवरेस्ट पर सफलतापूर्वक चढ़ने वाली पहली महिला है। मिस वर्ल्ड बनने वाली पहली भारतीय कौन थी? रीता फारिया ने 1966 में मिस वर्ल्ड का ताज जीतने वाली पहली भारतीय एशियाई बनकर हर किसी का दिल जीत लिया। उन्होंने इतिहास रचा और कई युवा महिलाओं को प्रेरित किया, जो बाहरी दुनिया में कदम रखना शुरू कर रही थीं। उनके साहस और दृढ़ संकल्प ने उनकी जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? बछेंद्री पाल, जन्म 24 मई उन्नीस सौ चौवन, एक भारतीय पर्वतारोही हैं। उन्नीस सौ चौरासी में वो दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत माउंट एवरेस्ट के शिखर पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला बनी। उन्हें 2019 में भारत सरकार द्वारा भारत के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। जो नोबेल पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला थी। मदर टेरेसा उन्नीस सौ उन्यासी में नोबेल शांति पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी। उनका जन्म 26 अगस्त 1910 को हुआ था। उन्होंने 1950 में मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की थी। उन्हें उन्नीस सौ बासठ में रमन मैग्सेसे शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था।
संयुक्त राष्ट्र में पहली भारतीय महिला राजदूत विजयालक्ष्मी पंडित एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी, राजनयिक और राजनीतिज्ञ थे। उन्होंने उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ चौवन तक संयुक्त राष्ट्र महासभा की आठवीं अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। वो किसी भी पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला थी। वो उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ चौंसठ तक महाराष्ट्र की तीसरी राज्यपाल भी रहीं। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी भागीदारी के लिए प्रसिद्ध, उन्हें आंदोलन के दौरान कई बार जेल जाना पड़ा। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा प्रियदर्शिनी गांधी एक भारतीय राजनीतिज्ञ और राजनेता थीं, जिन्होंने भारत के तीसरे प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया 1966 से 1977 तक और फिर 1980 से उन्नीस सौ चौरासी में उनकी हत्या तक। अशोक चक्र पाने वाली भारत की पहली महिला कौन थी? नीरजा भनोट। अशोक चक्र पाने वाली भारत की पहली महिला थी और यह पुरस्कार पाने वाली सबसे कम उम्र की व्यक्ति भी थी। नीरजा भनोट एक भारतीय फ्लाइट पायलट थी। 5 सितंबर 1986 को उन्होंने पैन एम फ्लाइट तिहत्तर में बड़ी संख्या में यात्रियों को बचाया, जिसे पाकिस्तान के जिन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर रुकने के बाद अबू निदाल संगठन के चार फिलिस्तीनी आतंकवादियों द्वारा अपहरण कर लिया गया था। जो सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज थीं। न्यायमूर्ति एम फातिमा बीवी सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला के रूप में भारत के इतिहास में एक विशेष स्थान रखती हैं। उन्नीस सौ नवासी में उनकी नियुक्ति एक अभूतपूर्व क्षण था जिसने देश की सर्वोच्च अदालत में महिलाओं के लिए दरवाजे खोल दिए। एनी बेसेंट कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थीं। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1917 के कलकत्ता सत्र की अध्यक्षता की। प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री कौन थी? राजकुमारी अमृत कौर एक भारतीय कार्यकर्ता और राजनीतिज्ञ थे। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के साथ उनके लंबे समय तक जुड़ाव के बाद उन्हें उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की पहली केंद्रीय मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री नियुक्त किया गया और उन्नीस सौ सत्तावन तक इस पद पर रहीं। राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी की सुचेता कृपलानी ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी किरण बेदी, जन्म 9 जून उन्नीस सौ उनचास, अमृतसर, भारत में, एक भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता है जो भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस में शामिल होने वाली पहली महिला थी और जिन्होंने भारत में जेल सुधार शुरू करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। जो पहली महिला शासक दिल्ली की गद्दी पर थी, रजिया सुल्ताना, वो भारत की पहली महिला सल्तनत थी और उन्होंने 1236 से 1240 के अंत तक दिल्ली के दरबार पर शासन किया। ऐसा करने वाली वो एकमात्र महिला थी। उसने सिंहासन पर कब्जा करने के लिए सभी बाधाओं को पार किया, जिसमें उसके लिंग और उसके दास वंश पर संघर्ष पर काबू पाना भी शामिल था।
भारत की प्रथम महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू। वो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक स्वतंत्र भारत के उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थीं। वो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय भागीदार थीं। उन्होंने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में भी हिस्सा लिया। डब्ल्यूटीए खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? सानिया मिर्जा डब्ल्यूटीए खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी। उन्होंने अपने करियर में छह ग्रैंड स्लैम खिताब जीते थे। उन्हें टाइम पत्रिका की 2016 की दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में नामित किया गया था। जो इंडियन एयरलाइंस की पहली भारतीय महिला पायलट थी। Durba Banerjee. Air survey of India में शामिल होने के बाद कैप्टन दुर्बा बनर्जी 1956 में कलकत्ता में इंडियन एयरलाइंस में शामिल हुई, जहां वह भारत की पहली महिला वाणिज्यिक पायलट बनी, जो विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला थी। सरला ठुकराल एक अग्रणी है जो दुनिया भर की महिलाओं के लिए प्रेरणा का काम करती हैं। 21 साल की छोटी उम्र में पारंपरिक साड़ी पहने सरला ने अपनी पहली एकल उड़ान के लिए एक छोटे से दो पंखों वाले विमान के कॉकपिट में कदम रखा और इतिहास रच दिया। एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? कमलजीत संधू, जन्म 20 अगस्त 1948, एक महिला भारतीय एथलीट हैं जिन्होंने 1970 बैंकॉक एशियाई खेलों में 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता था। उन्होंने ये दूरी सत्तावन दशमलव तीन सेकंड में पूरी की। वह एशियाई खेलों में व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट हैं। बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला अरुंधति रॉय। वो वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में मैन बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी। जो भारत रत्न जीतने वाले पहले भारतीय संगीतकार थे। एम एस सुब्बुलक्ष्मी, जो उस समय बयासी वर्ष की थी, को कर्नाटक परंपरा में एक गायक के रूप में उनके विशिष्ट करियर के लिए पुरस्कार मिला। अपनी असाधारण आवाज के लिए प्रसिद्ध और अक्सर और क्वोट गीतों की रानी और क्वोट के रूप में प्रतिष्ठित सुब्बुलक्ष्मी यह प्रशंसा पाने वाली पहली संगीतकार थीं। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला कल्पना चावला अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला थीं। वो एक भारतीय मूल की अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री थीं, जिन्होंने दो अंतरिक्ष शटल मिशनों पर उड़ान भरी थी। 2003 में स्पेस शटल कोलंबिया दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई। जो लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष थीं। मीरा कुमार, जन्म 31 मार्च 1945, एक भारतीय राजनीतिज्ञ और पूर्व राजनयिक हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सदस्य, वह 2004 से 2009 तक सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री, 2009 में थोड़े समय के लिए जल संसाधन मंत्री रहीं।
भारत की पहली महिला महासचिव कौन थी? स्नेहलता श्रीवास्तव। स्नेहलता श्रीवास्तव एक पूर्व भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी और सिविल सेवक हैं, जिन्होंने 10 दिसंबर 2017 से 30 नवंबर 2020 तक लोकसभा के महासचिव के रूप में कार्य किया। उन्होंने लोकसभा की पहली महिला महासचिव के रूप में कार्य किया। वो मध्य प्रदेश कैडर के 1982 बैच की थी, जो राज्यसभा की पहली महिला उपसभापति थी। वायलट हरि अलवा एक भारतीय वकील, पत्रकार, राजनीतिज्ञ और राज्यसभा के उपाध्यक्ष और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्य थे। वो भारत में उच्च न्यायालय के समक्ष उपस्थित होने वाली पहली महिला वकील थीं और राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला वकील थीं, जो संसद की पहली महिला सदस्य थीं। राधाबाई सुब्बारायन राजनीतिज्ञ। कैलाश राधाबाई सुब्बारायन एक भारतीय राजनीतिज्ञ, महिला अधिकार कार्यकर्ता और समाज सुधारक थीं। वह भारतीय राजनीतिज्ञ पी सुब्बारायन की पत्नी और मोहन कुमार मंगलम, पी पी कुमार मंगलम और पार्वती कृष्णन की मां थीं।